हेलो गाइस कैसे हैं आप लोग मैं हूँ अमित तल्डा आपका फ्रेंड फिलोसोफर एंड गाइड दोस्तो आज ही रिजल्ट आया है CSEET नवंबर का और अब आपके मन में सवाल आया होंगे जो भी बच्चे पास हुए हैं और जो लोग फेल हुए हैं I will wish them best of luck for next exam which is scheduled on 9th January ठीक है तो इस वीडियो प्योर्ली जो पास्ट बच्चे उनके लिए उनको गाइड करने के लिए है कि आप उनको एक्डिकेट्व में क्या करना है उनको कौनसा exam में लेगा registration कप करना है प्री exam का जो concept है वो क्या है आप तरह तरह की बाते आपने सुनी होंगी आप आप सुनोगे तो मैं एकी वीडियो में आपको पूरी बाते बताऊंगा ताकि आपको जादा इधर दर जादा वीडियोस ना देखनी पड़े एकी वीडियो में सारी बाते मैं आपको बताने व हैं तो इस वीडियो में मैं आपको ये सारी बाते बताऊंगा registration subjects क्या है orientation program भी applicable है आपको वो क्या होता है कैसे होता है pre exams के बारे में बताऊंगा जो अभी तक आपको नहीं थी पर अब आपको applicable है revisions कितनी करनी होती है exam form कब बरना होता है writing practice कब परनी होती admit cards कब बाते exam के हर चीज जून 21 के बारे में इसको आपको इसमें बताऊंगा चलिए सर सबसे पहले है कि executive में दो modules है मतलब दो groups है ठीक है module 1, module 2, दोनों में 4, 4 subjects है total 8 subjects है 8 में से 3 subject, 3 subject आपके MCQ हैं लेकिन with negative marking ETB MCQ थी लेकिन उसमें negative marking नहीं थी पर अब आपको negative marking भी रहेगी 0.25 मतलब एक mark एक question अगर आप wrong कर देते हो तो एक mark तो जाता ही है extra over and above extra 0.25 marks भी आपके deduct होंगे ठीक है तो उसको कहते है negative marking तो 8 में से 3 subject आपके MCQ है 1st is tax loss जो 1st module में आता है और 2 MCQ पेपर आपके 2nd module में आता है that is corporate management accounting and financial and strategic management ठीक है तो ऐसे 3 subjects आपके MCQ है ठीक है और बाकी जो 5 है वो पूरे के पूरे written papers है descriptive है तो यही सबसे बड़ा challenge है जो आप face करोगे executive में कि अब आपको सर लिखना पड़ेगा EET में तो चल गया EET में तो चल गया बिना लिखे काम जम गया handwriting का कोई फरक नहीं पड़ा speed का कोई फरक नहीं पड़ा presentation का कोई फरक नहीं पड़ा पर अब वो फरक पड़ेगा और आपको extra effort लगाने पड़ेंगे उन लोगों को खास कर लगाना पड़ेगा जिनके handwriting अच्छी नहीं है जिनकी speed बहुत कम है लिखने की उनको इस बातों पे ध्यान देना है नहीं तो क्या होगा सीधे आखरी दो मैने में पूरा pressure आप पे बन जाएगा और जो चीजें सुधर सकती है जिसके लिए अच्छा खास आपका time है वो आप ignore कर जाओगे तो जिनके handwriting slow है जिनके handwriting खराब है उनको मैं clearly बता रहा हूँ कि आपको bother करेगा last two months में तो आज से अगर आप काम करते हैं तो might भी आप improvise कर लो ठीक है तो subjects के नाम आपके screen पे दिख रहे हैं पांच written है तीन MCQ है ठीक है आगे बढ़ते हैं फिर है passing criteria क्या है ठीक है dual passing criteria होता है individual भी पास करना है individual एक एक subject भी आपको पास करना है by scoring 40 marks out of 100 marks in each subject और group passing भी है module passing की aggregate module में भी आपको aggregate चारो subject मिला के 50 percentage marking चाहिए चार paper है 100-100 mark के 400 mark का आपका group है 400 में से 50 percentage that comes 200 marks तो 200 marks आपको हर module में लेना होगा मतला आपको subject भी पास करना है आपको module भी पास करना है अगर आप एक subject में fail होते है तो भी module fail हो जाओगे अगर आप aggregate नहीं निकाल भाए तो भी group में fail हो जाओगे औ आपको पूरा group फिर से देना पड़ेगा आ रहा है ख्याल में इसमें exemption के criteria होते हैं कि individual subject exempt होता है उसके बहुत पूरा वीडियो है मेरा वह आप detail में देख सकते हो एक general general वाला बता रहा हूँ actually दो rule होते हैं दूसरा rule बहुत detail में मतलब बताना पड़ता है इतने short में आपको पहला जो criteria है जो बहुत famous criteria है जो सबको पता होता है वो मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपको एक single subject में 60 marks हैं और उस group के remaining papers में कम से कम सब में 25 marks each हैं तो फिर वो जिसमें 60 हैं आपको वो subject exempt हो जाएगा मतलब आपको फिर से नहीं देना है भले आपका group fail हो गया होगा ल remaining subjects में हर एक subject में 25 है तो वो subject आपका exam हो जाता है ठीक है तो ऐसा पूरा है 8 subject है group wise आपको पास करना है बोद group अगर आप दे रहे हो तो 800 में से आपको दोनों मिलाके 400 marks चाहिए हैं ठीक है set off का भी benefit होता है एकात group में आपको थोड़े marks कम है 200 नहीं है 195 है और दूसरे में वो पांच mark extra है 205 है तो अगर 195 प्लस 205 हो जाता है तो आपको वे set of पांच mark का मिल जाएगा और total 400 count होगा और आप दोनों group पास माने जाओगे even if एक group में आपको 195 या फेल थे बट दूसरे group का access जो है वो आप as a set of use कर सकते हो ठीक है set of का benefit अवेलिबल होता है बोद groups में तो य यह सब है do all passing है आपको याद रखना है फिर है कि registration कब करवाना है सबसे पहला step जो आपका अब pass होने के बाद होगा that is registration सबसे पहली बात में आपको बता दू registration हमेशा both group का ही होता है आप exam एक group दो exam both group कोई फरक नहीं पढ़ता that is decided in the exam form जो आप exam form भरोगे that will decide कि आप कौन सा exam देने वाले हो कौन से group को time करने वाले हो लेकिन registration में ऐसा नहीं होता है registration is always for both groups पूरी fees registration की एक साथ देनी होती है और सारे के सारे institute के modules भी आपको एक साथ ही आते हैं सबसे बड़ा confusion यह होता है बच्चों को ठीक है तो दोनों groups का एक साथ ही registration होता है तो sir dates क्या है date है sir 30th November यानि कि आपके बास 5 दिन है जो लोग 5 दिन में register करवा लेंगे वो both groups देने के लिए eligible होंगे compulsory नहीं है यह बात समझ लो आप ET से आयो ना तो आप समझ लो कि compulsory नहीं है 30 November के पहले जो भी register करा रहे हैं उनके पास option हो जाएगा कि वो चाहें तो both भी दे सकते हैं वो चाहे के बाद register करते हो और up to 31st January register कर लेते हो 30 November के बाद और 31 January के पहले इस दौरान अगर आप register करते हो तो आप both groups के लिए eligible नहीं हो आपको compulsory कोई भी एक group मतलब देना होगा एक ही group देने के लिए आप eligible होंगे कोई भी एक group दे सकते हो जरूरी नहीं है कि आपको पहला ही group पहले दे सकते हो और आपको इस वीडियो में guide करूंगा कि अगर आप single module target कर रहे हो तो कौन सा module आपके लिए better होगा क्यूं होगा वो सब भी मैं आपको आखरी में बताऊंगा ठीक है तो eligibility criteria है compulsion नहीं है अगर आप both के लिए eligible हो आप single module के लिए भी appear हो सकते हो ठीक है clear रखो तो यह आपके dates हो गए फिर है sir registration fees कितनी है वो है both module की एक साथी होती है मैंने आपको बता दिया 10,100 आपको compulsory minimum charge भरना है जिसका breakup मैंने दिया हुआ है registration fee, education fee, pre-exam fee भी इसमें included है अलग से आपको नहीं भरनी है और one day orientation program जो होता है उसके भी 600 इसमें included है तो आपको अलग से इसक exam की जो fee होती है exam form की fee होती है वो बस अलग से भरनी होती है बाकी सब इसमें included है institute के module भी इसमें included है आपको घर पे आपके आजाते हैं एकात देड़ महीना लग जाता है बट आपको घर पे directly आपके address पे आजाते है जो registration के दौरान आप भरते हो चीक है तो यह है आपका fees 10,100 आपको total भरना है उसमें यह सब included है इसी के अंदर आपका module भी आ जाएगा सिर्फ इसके अलावा आपको exam form की fees भरनी है चीक है चलिए आगे फिर exam form जून 21 का आप exam दोगे तो exam form start होते हैं 26 वरवरी से 26 वरवरी से form start होते है without late fee आप 25 मार्च तक भर सकते हो पूरा एक महीने क आप एक महीना आपको मिलता है आप exam form भर सकते हो इसमें आप decide कर सकते हो कि आपको कौन सा module appear करना है बोत appear करना है single करना है single बेभी कौन सा करना है जो भी exam के बारे में चीज़े हैं वो इस form में होती है ठीक है तो एक महीना आपको मिलता है without late fee फिर अगर आपकी 25 मार्च की date निकल गई तो भी आप late fee भरके 9th April तक form submit कर सकते हो fees है sir single module 1200 रुपे और बोत module का है 2400 रुपे और अगर आप late fee late भर रहे हो तो 250 रुपीज का late fee भी additionally आपको भरना पड़ेगा over the exam fee चिक है तो यह हो गया exam fee और dates आप देखी रहे हो बहुत time है तो अभी exam form के tension मत लेना अगर आप मुझसे जुड़े हुए हो मेरे चैनल से जुड़े हो मेरे इंस्टा पेज से जुड़े हो आपको हर चीज के dates अपने आप पता चलते जाएंगे आपको tension लेने की जरुवत नहीं है बसे चैनल सब्स्राइब कर लेना इसका नोटिफिकेशन जो bell icon है वो दबा देना आ आपको हर चीज टाइम पर मैं communicate करते जाओंगा चीक है चलिए तो 26 फरवड़ी से form start होते है तब तक आपको tension लेनी की ज़रुवत नहीं है फिर है सर O.D.O.P. वन डे ओडेंटेशन प्रोग्राम यह नया एक concept है जो लाया गया है executive के लिए foundation and executive आप foundation में तो थे नहीं आप त तो executive के लिए आपको apply होगा अब इसका situation ऐसा है कि technically लिखा हुआ है कि 15 दिन में करना है पर यह follow नहीं होता थीक है 15 दिन आप completely ignore करना मैं आपको साफ साफ बता रहा हूँ आप 10 बार मुझ से बात पूछो कि मैं 10 बार वही बात बताऊंगा कि 15 दिन का जो criteria लिखा हुआ है य और यह date इतनी जादा बढ़ती है कि exam form के date के भी आगे निकल जाती है अरे exam form के date के आगे निकल जाती है इतना extend होता है तो आप बिलकुल tension मतलो आपको March या April तक का time मिलेगा और यह just a formality है यह just a formality है you can write it down कुछ लोग को बहुत tension आता है इसलिए बता रहा हूँ लिख लो it It's just a formality बस एक दिन का वो करना है certificate मिल जाता है बात खतम जादा tension नहीं लेना है ठीक है क्योंकि institute इसको properly conduct नहीं कर पा रही है तो इसलिए दिक्कतों के वज़े से institute की दिक्कतों के वज़े से आप tension मतलो ठीक है institute आपको guide करेगी कब क्या करना है और बहुत समय इसके लिए आ formality है that is pre examination technically ये भी एक formality है pre exam एक mcq exam है ध्यान दो main exam मैंने आपको बता दिया 8 paper है 8 में से 3 paper mcq होते है main exam में 5 paper written होते हैं लेकिन pre exam एक separate exam है it's a separate examination online examination है अब क्योंकि ये online है सारे subject इसमें mcq ही होते हैं ध्यान दो pre exam में सारे subjects mcq ही होते हैं और सब में negative marking रहेगी और इसमें सिर्फ एकी passing है 40 marks का individual passing आपको करना है इसमें आपको aggregate passing applicable नहीं है सब दिया हुआ है मैंने ठीक है आप पड़ भी सकते हो मैं बताते भी जा रहा हूं कि ये पूरा का पूरा 8 paper आपका mcq रहेगा negative marking रहेगा आपको सिर्फ individual passing निकालनी है that is आपको 40 marks आपको निकालनी है इसमें attempts की limit नहीं है दरना नहीं है कि एक बार में पास करना है ऐसा न मिलते हैं I don't know उसके उपर भी extend होता है कि नहीं पर 100 बार आप ये exam दे सकते हो हर रोज एक exam मतलब दे सकते हो एक दिन में एक बार आप exam दे सकते हो तो इतना मतलब relaxed है इतना relaxed है दिन में एक exam दे सकते हो और आपको बस exam form भरने के पहले 25 मार्च की डोट डेट है उसके पहले exam form भरने के पहले बस आपको प्री exam पास करना है online रहता है सब मैं बता दूंगा e-learning website के थूँ आप दे सकते हो तो इसका भी आपको tension नहीं लेना है आप direct फरवरी या मार्च में इसको attempt कर सकते हो फरवरी मास तक आपको कोई tension लेनी की ज़रुरत नहीं है आप अपनी जो regular प load नहीं लेना है चीक है चलिए तो यह full syllabus का exam होता है जो main exam जैसा होता है वैसे full syllabus होगा same syllabus होता है सिर्फ MCQ pattern रहेगा और negative marking रहेगी और आपको individually एक-एक subject pass करना है अब यह mandatory है pre-exam mandatory है mandatory का मतलब कहा है सर कि अगर आप pass नहीं हो पाए तो आपको main exam में बैटने नहीं दिया जा और घर बैटके देना है तो कोई tension नहीं सौ में से 40 तो आप निकाली लोगे चीक है तो ऐसा है तो यह mandatory है फिर अब सबसे बड़ा सवाल है जो आप काफी समय तक काफी समय तक आप जूशते रहोगे इसमें कि आर एक group दूँ या बोद गूँ जो भी बच्चे 30 November के पहले register क करेंगे उनको यह सवाल का सामना करना बढ़ेगा जो 30 November के बाद register कर रहे हैं उनको तो एक ही module देना है उसमें भी लेकिन सवाल तो उठे गई कि एक group दूँ दो गूँ और एक दूँ तो कौन सा दूँ वो भी एक सवाल उठेगा तो अगर अब मेरे साब से आप अगर गिन उसमें भी यह जो दो फॉर्मालिटी है, O.D.O.P को भी फॉर्मालिटी आपको पूरी करनी है, Pre-Exam की फॉर्मालिटी पूरी करनी है, Revisions भी करनी है, Test Series भी करनी है, तो मेरे हिसाब से बोद गुरूप थोड़ आपको टफ जाएगा क्यूंकि आप classes भी करोगे, Self करोगे तो यहां 8 है, वहां सब टिक मारना था, यहां सब लिखना है, तो फरक है, यह मैं बताऊंगा आपको इस सब, कि EET में और Executive में क्या फरक है, तो आप हलके में न ले, आपका अभी का रिजल्ट आया है सर, 79%, 79% is the result of CSET, और सर Executive का क्या है सर, Executive का सर, बोद ग्रूप का तो होता है, कि Single First Module का On An Average 8% का result होता है, 8%, 100% देते हैं, तो सिर्फ 8 First Group पास होते हैं, और Second Group का है 12%, थोड़ा जादा है, इसलिए आपको सवाल का जवाब मिल गया होगा, कि अगर आप एक Group सोच रहे हो, तो कौन सा Group देना चाहिए, Obviously Second Group देना चाहिए, विकोज उसका Passing percentage जादा है, क्योंकि उसमें 2 subjects MCQ है, 2 subjects MCQ है, और MCQ में सबसे अच्छी बात क्या है, आप जादा score कर सकते हैं, आपको लिखने की ज़रत नहीं, आपके handwriting, आपकी speed, आपका grammar, इसका कोई role नहीं है, आप आराम से उसमें 60 ले सकते हो, तो हमेशा Second Group should be the priority if you are thinking of one group, कोई एक Group देना है, त Second Group दो, वो तो साबित है, आपके result से ही साबित है, कि First Group का result कम होता है, 8% ही है, क्यों, क्योंकि उसमें से 4 में से सिर्फ एक ही subject MCQ है, बाकी 3 paper written papers है, तो उसमें aggregate निकालना बहुत मुश्किल है, इंडिविजल तो आप निकाल लोगे, 40 mark निकल जाते हैं boundary पे, लेकिन aggregate में सब में 50-50 लेना बहुत मुश्किल काम है, तो aggregate, First Group निकालना individually मुश्किल है, मतलब सिर्फ Group 1 अगर आप दे रहे हो तो मुश्किल है, Group 2 भी है, Set Off के वज़े से भी निकल जाता है, तो बोध ग्रूप इसलिए भी beneficial होता है, क्योंकि आपको Set Off मिलता है, Second Group में थोड़े 10 mark आप ज दे रहे हो, जैसे आप सिर्फ 6 महने है, सिर्फ 6 महने, अगर 9 या 10 मंस होते, तो मैं आपको हमेशा बोध ग्रूप ही बोलता, बट सिर्फ 6 मंस है, तो मेरे हिसाफ से बोध ग्रूप देना बहुत-बहुत-बहुत-बहुत मुश्किल है, क्योंकि आपको Classes करने में ही काफी फिसिकल मिलते हैं, बट आपको आने में टाइम लग जाता है, एक महना तो आपको अहीं बरबाद होगा, फिर आप रजिस्ट्रेशन करोगे, फिर आप थोड़ा टेंशन होगे, पढ़ाईगा, तो अब जब आप पढ़ाई स्टार्ट करोगे, आपके पंदरा भी इस दिन सपोर्ट मिलता है, एग्रीगेट में आपको टेंशन नहीं होगी, छीक है सर, आगे, फिर सर, एड्मिट कार्ट भी आते हैं, जैसे आपका EET का है था, तो ये भी एकदम आखरी 10 दिन में आता है, मतलब अगर 1 जून से एक्जाम है, तो 20 या 21 मही को आपका एड्मिट कार् मैं आपको बता रहा हूँ, जो आपको धीरे धीरे पता चलेगा, कोई खुदो के बताएगा नहीं, खुदो के कोई नहीं बताएगा, मैं आपको बता रहा हूँ, चीक है, कि Executive EET के मुकाबले 10 गुना जाधा टफ है, ठीक है, क्यों सर, पहला मैंने आपको अलड़ी बता ज यहां Subjects Double है, वहां आपको 4 Subjects है, यहां आपको 8 Subject है, वहां आपका एक Subject 400 Page का है, तो यहां 800 Page का है, मतलब जो Content का Depth है, वो Double है, तो Subjects भी Double है, Content भी Double है, MCQ के जगर Return Paper है, Group Passing भी है, Time भी कम है, ठीक है, समझ में आ रहा है, तो यह अगर आप Cumulative करो, उपर से Passing Result 10% Average ह यहां 80% है, यहां 10% है, 8 गुना का फरक तो यहीं दिख रहा है, Passing Result में 8 Times का फरक आपको दिख रहा है, चीक है, तो यह चीज़े हैं, तो आपको Seriousness भी 10 Times जादा रखनी पड़ेगी, जिस हिसाब से आपने ET प्रिपेर किया था, उसी हिसाब से, उसी Mindset से अगर आप प्र मेहनत है, इसरे Pass होने मेहनत है, रैंक में तो अलगी लेवल की मेहनत है, ठीक है, फिर है आपको कम से कम दो बार रिवाइस करोगे, तब ही चीज़े याद आती है, अब ET में तो आपका Experience आई गया होगा, कि इतना सारा content है, रिवाइस ही नहीं करोगे, तो क्या याद आएग रखना है, दो रिविजन का time अलग से रखना है, फिर एक आद बार आप return practice करोगे, उसके लिए भी time आपको अलग से रखना होगा, planning से होता है, ठीक है, फिर एक full syllabus stage भी आप दोगे, एक या दो round आपको देना ची, तो सब के लिए time बरोबर रखते जाना है, नहीं तो इंदर की बाते बता दी, कि tough बहुत जादा है, फिर single group या double group, single group तो फिर कौन सा group, सब चीजे मैं आपको बता दिये, यह सारे सवाल आपके मन में भी आने वाले है, modules का भी बता दिया, कि fee में included है, आपको लगबग एक महीने के बाद आपको वो मिलेंगे, आपके घर पे आ कौन सा देना है, फिर classes, यह वो सबाब अपने इसाब से decide कर सकते हो, और फिर directly आपको pre-exam देना होगा लगबग फरवरी में, फरवरी में आप pre-exam audio-op formality कर लेना, मार्च में exam form भर लेना, और फिर आप revision कर लेना, तो आप target रखो, target रखो कि मार्च mid तक आपको अपनी शेर जरूर करीगा, अपने friends के साथ, अगर आपको लगा कि काम की बाते मैं आपको बताई है, वीडियो को like जरूर कर दीगा, ताकि मैं motivated रहूं, और भी informations आपको देते रहूं for your exam of CS Executive in June 21, thank you so much.